Hello everyone, this is Sonia Singh in front of you और बहुत बहुत स्वागत है आपका अनअकैडमी के ग्रेट प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पर हम बात करते हैं बेस्ट एजुकेशन की। और आपको पता है कि यहां पर डेली बेसिस पे current affairs की क्लासेस चलती हैं, तो आप लोग आप सभी का इस क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। और इसके साथ ही मैं बता दूं आपको कि करंट अफेयर की ये जो क्लास है हमारी हर रोज़ चलती है। काफ़ी सारे बच्चों को ये डाउट रहता है कि मैम कैसे जो है current affairs को कवर करें, क्योंकि काफ़ी मुश्किल हो पाता है आ, कम टाइम में मैक्सिमम current affairs को कवर करने का। पर मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि अगर आप डेली बेसिस पे क्लासेस अगर ज्वाइन करते हैं तो आपको किसी भी तरह की कोई समस्या जो है प्रिपरेशन में नहीं आनी चाहिए। ठीक है, I hope कि मेरी वॉइस ऑडिबल होगी, सब कुछ विजिबल होगा। एक बार आप मुझे बता दीजिए येस नो करके, ताकि कि हम क्लास स्टार्ट कर पाएँ, क्योंकि बीच में कोई टेक्निकल फॉल्ट्स कई बार आ जाता है तो क्लास काफ़ी डिस्टर्ब भी होती है और टाइम भी हमारा बहुत वेस्ट होता है। और इसके साथ साथ ही एक चीज़ मैं आपको और बताते हुए आगे बढ़ना चाहती हूँ कि आपका लक्ष्य जो है हमेशा आपके लिए इम्पोर्टेंट होना चाहिए और तब तक आपको रुकने की कोई ज़रूरत नहीं है जब तक कि आपको लक्ष्य आपका प्राप्त ना हो जाए। तो उसी इंटेंसिटी से, उसी हार्डवर्क से आप लोग आगे बढ़ते रहिए ताकि कि बेहतर तरीके से अपने एम को अचीव करें और अपने सपने को साकार करें। और साथ में ही बात करूंगी आपके साथ current affairs के सीरीज़ की, जो कि डेली बेसिस पे चल रहा है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस से। इससे पहले के सीरीज़ में करवा चुकी हूँ आप लोगों को, तो current affairs की सीरीज़ जिन्होंने नहीं देखी है वो जाके देखिए। और इसके साथ साथ कि मैं सबसे पहले आपको आगे की चीज़ों के बारे में बताऊं, मैं okay Rama Chauhan very good morning, Anu ठीक है, वॉइस क्लियर है, thank you so much for the okay confirmation. Mohit very good morning, thank you so much for the confirmation. ये सवाल था मेरा आप लोगों से, जिसको आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस, वन थ्री जीरो। ये सवाल मैंने कल आपसे पूछा था और मैंने कहा था कि इसके बारे में डिटेल में जो डिस्क्रिप्शन है मैं आपको कल बताऊंगी। तो I hope कि आप लोगों ने इसके ऊपर कुछ होमवर्क किया होगा और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसका एक अप्रोप्रिएट जो आंसर है वो दे पाएंगे। ओके, ठीक है Sugandha, good morning Neha, okay ठीक है, गुड मॉर्निंग सुगंधा। तो इस सवाल का जवाब आपको मुझे देना है कमेंट बॉक्स में, और इसके साथ साथ ही मैं स्टार्ट करूंगी रेस्ट ऑफ the चीज़ों के बारे में और बात करूंगी सबसे पहले अनअकैडमी के लर्निंग प्लेटफॉर्म के बारे में, जो काफ़ी वास्ट और ग्रेट प्लेटफॉर्म है। इसके साथ साथ पेपर वन में पढ़ा रही हूँ रोज़ साढ़े दस बजे और पेपर टू की क्लास रोज़ होती है मेरी स्पेशल ऐप के ऊपर साढ़े ग्यारह बजे। history पढ़ा रही हूँ पेपर टू में, तो ये आप सबको आपको ज्वाइन करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशंस रहेंगे आपके लिए।
ये टेलीग्राम चैनल है Sonia Singh U G C net underscore Unacademy, तो यहाँ से आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। साथ में पीडीएफ्स भी आपको यहाँ से मिल जाएंगी। देखिए आइकॉनिक प्लस यहाँ पर हमेशा पर्सनल कोचिंग के बारे में बात करता है, टेस्ट एनालिसिस के बारे में, यानी कि आपकी परफॉर्मेंस को अपग्रेड करता है। Good morning mister Clash Gaming. Okay, देखिए हम यहाँ पर पढ़ाई लिखाई के पर्पज़ से आए हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सिर्फ उसी भाषा का प्रयोग करेंगे जो कि पूरी तरीके से अप्रोप्रिएट है और और इसको भी आपका पूरी तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम है और हमें भी पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम है कि हम आपके ऊपर किसी भी तरह का लीगल और इलीगल एक्शन ले सकते हैं अगर आपने किसी भी तरह की अभद्र भाषा का प्रयोग किया जो कि अब, अब, जो पूरी तरह से एक्सेप्टेबल नहीं होगा। ठीक है, आइकॉनिक प्लस की अब मैं बात करूँ तो लाइव टेस्ट सीरीज यहाँ पर अवेलेबल रह, रहेगा और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो कि स्ट्रक्चर प्लानिंग की बात करता है। साथ में एस आर एस टेन की अगर मैं बात करती हूँ तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट कोड है आपके लिए। प्लस के बैचेस ऑलरेडी चल रहे हैं, रोज़ क्लास होती है एक बजे, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और आज आज आपको टीचिंग एप्टीट्यूड कंप्लीट पढ़ाऊंगी। छः महीने से चौबीस महीने तक का कोर्स आप लोग यहाँ पर जो है ले सकते हैं। Iconic as well as plus के लिए स्ट्रक्चर प्लानिंग के लिए अगर आपको लगता है कोई डाउट है, कोई ऐसी समस्या जो आपका समाधान नहीं कर पा रही है, तो आप लोग इन कोर्सेज को ज्वाइन करके अपनी बेहतर तैयारी को एक बेहतर किक दे सकते हैं। Live classes, test series, unlimited practice, structure schedule सब कुछ अवेलेबल होगा। Okay, thank you so much mister Clash Gaming. I hope कि आपके लिए बेहतर चेतावनी होगी। आगे से कभी भी क्लास में अगर आप आते हैं तो मैं उम्मीद करती हूँ कि सिर्फ उसी भाषा का प्रयोग करें जिस भाषा में सब लोग समझ पाते होंगे। हमें यहाँ पर एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बैठे हैं, शिक्षा को आपके तक पहुँचाने के लिए बैठे हैं। और इसका मतलब ये नहीं कि कोई चीज़ अगर आपको मुफ्त में मिल रही है तो उसका फ़ायदा भी इस तरीके से उठाएंगे, ठीक है। और अगर कोई ऐसी चीज़ अगर आपको पसंद नहीं आती है वीडियो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। फीडबैक फॉर्म यहाँ पर आपको अवेलेबल होगा कमेंट बॉक्स पे। Good morning beat the stress and special class learning की अगर मैं बात करती हूँ तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। और आज हमारी two classes back to back है, एक इलेवन थर्टी है और एक, एक सात बजे है, तो आप ऐप पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। अपकमिंग क्लासेस की अगर मैं बात करूँ तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डेली बेसिस पे सेशन इसके होते हैं, रिकॉर्डेड अगर आप देखते हैं तो काफ़ी jrf क्वालिफाई करने के लिए। एंड यहाँ पे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लक्ष्य एंड टारगेट बैचेस चल रहे हैं, कंप्यूटर साइंस एंड कॉमर्स का बैच चल रहा है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो this is the time to begin this session of current affairs. और मेरा क्वेश्चन जो था आप देख पाएंगे स्क्रीन के ऊपर, वन थर्टीथ क्वेश्चन जो मैंने कल आपसे पूछा था, और मैंने ये भी कहा था कि कमेंट करके आपको मुझे बताना है। काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट करके मुझे बताया भी, Indu, Sugandha, hello Vinay, very good morning. और यहाँ पर उत्तम ने I think इसके बारे में मुझे बताया था।
ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन को देख पाएंगे। क्वेश्चन वैसे काफ़ी जनरल क्वेश्चन है, बट फिर भी इम्पोर्टेंट हमारे लिए है, क्योंकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं पीपल इन्वायरमेंट से कई बार हमारा ये सवाल बन जाता है, तो ये तो है ही इम्पोर्टेंट हमारे लिए। और साथ में इस इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ साथ दो तीन फैक्ट्स आपको जानने ये भी इम्पोर्टेंट है कि क्यों ये क्वेश्चन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। Rest of the one twenty nine questions की जो सीरीज है current affairs की, वो बाकी के यूट्यूब जो यूट्यूब चैनल पे हमारी प्लेलिस्ट पड़ी है current affairs की, वहाँ से आप देख सकते हैं। And safer side you also can join my special classes and as well as my Telegram channel. हाँ मिस्टर uh, जो भी आपका नाम है, स्पेशल क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, कुछ पे नहीं करना पड़ता है। Nishtha very good morning. और इलेवन थर्टी क्लास है और उसके बाद होती है हमारी एक बजे और उसके बाद सात बजे, तो बैक टू बैक क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। कुछ फ्री, uh, सब कुछ फ्री में ही है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इसका बेहतर फायदा आप उठाएंगे। ओके, तो क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है वन थर्टी एंड आपको बताना है कि इसका सही जवाब आपके लिए क्या हो सकता है। तो मैंने कल भी आपको बताया था कि कॉफी अन्ना जो हैं, इसका बिल्कुल सही जवाब है। सबसे पहले इन्होंने रिकमेंड किया था, ठीक है। और कल मैंने आपसे पूछा था कि H I V AIDS day कब मनाया जाता है। ओके, तो ये आपको मुझे बताना था कल कमेंट बॉक्स में। दिसंबर मैंने हिंट भी किया था आप लोगों को। तो दो हज़ार से लेकर दो हज़ार एक के बीच में इन्होंने ग्लोबल फंडिंग के थ्रू फाइट करने के लिए एड्स के साथ और ट्यूबरक्लोसिस, टी बी और मलेरिया के लिए काफ़ी बेहतर इनिशिएटिव लिया था। सोशल वर्कर थे अपने आप में, बहुत महान शख्सियत के रूप में देखे जाते हैं। मलेरिया की अगर मैं बात करती हूँ तो ये भी मैंने वैसे बहुत बार आपको बताया है, बट फिर से बता रही हूँ कि चाइना ने पहली दफ़े हमें पूरी तरीके से कह दिया है कि हम वो मलेरिया फ्री घोषित हो चुके हैं। और अक्टूबर में हाल फिलहाल डब्ल्यू एच ओ ने बधाई देते हुए चाइना को ये कहा भी कि मलेरिया फ्री करने के लिए बेहतर इनिशिएटिव लिया है चाइना ने, तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर और क्वेश्चन रहेगा ये वन थर्टी वन, एक सौ इकतीस क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। Hello Singh, very good morning. Jangir good morning. Mohini very good morning. हाँ Sugandha, thank you so much for the extra information. दो हज़ार एक में महासचिव कॉफी अन्ना ने ग्लोबल फंड में अपना पहला योगदान दिया था और इसी योगदान के दौरान ही उन्होंने एड्स, एच I V AIDS को और साथ में हमारे ट्यूबरक्लोसिस को और मलेरिया को भी कहा था कि इसके ऊपर एक सीरियस काम करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है। और यहाँ पर मैं बात करूंगी होलिस्टिक एजुकेशन की स्टेटमेंट को आप देख पाएंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन अवेलेबल होंगे स्क्रीन के ऊपर। तो होलिस्टिक एजुकेशन एंशिएंट इंडिया में was not the acquisition of knowledge, ये कहते हैं कि पूरी तरीके से समग्र शिक्षा आपके प्राचीन भारत में स्कूली शिक्षा से परे जीवन के रूप में देखा जाता है।
और यहाँ पर पूर्ण प्राप्ति और मुक्ति के लिए था। पर क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ये भी कहा है स्टेटमेंट नंबर जो दो है आपका असर्शन एंड रीजन का, तो ये कह रहे हैं कि वैल्यू जो होती है आपकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से और पीस के थ्रू फाउंड होती है होलिस्टिक एजुकेशन में, ठीक है। तो ये भी सवाल आप देख पाएंगे। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो हर शिफ्ट में आपको एक वैल्यू से होलिस्टिक एजुकेशन से जोड़कर सवाल इस बार पूछा गया था। तो यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे कि आपका अप्रोप्रिएट अप्रोच क्या है। एक मिनट का टाइम था वो जा चुका है, so we will focus on the right option. Okay ठीक है, सुगंधा वन थर्टी थ्री का ए, ठीक है Sugandha, well done, very good. Uttam, Anu एक दिसंबर, ठीक है Anu, thank you so much for the information. Mohini well done, Sayank ठीक है, mister Arora very good morning. One thirty one का बी नहीं है वंदना, ठीक है, A is the right answer. देखिए होलिस्टिक का मतलब ये होता है जो पूरी तरह से कंप्लीट हो। तो कंप्लीट से हमारा मतलब क्या है, जहां पे आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो अगर आपको एक चाइल्ड के अंदर डेवलपमेंट्स को करने हैं तो उसके अंदर बौद्धिक क्षमता यानी इंटेलेक्चुअलिटी की हम बात करते हैं, भावनात्मक इमोशनल, स्पिरिचुअल आध्यात्मिक और फिजिकल जो आपका शारीरिक बल होता है, उस सभी चीजों का अपने आप में कंप्लीट, हम बोलते हैं ना कॉम्बो होता है हर चीज का, बिल्कुल उसी तरीके से इस कॉम्बो का होना आपके अंदर इंपॉर्टेंट है। और होलिस्टिक यहाँ पर कंसिडर करता है आपकी वैल्यूज को, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। ये सवाल डायरेक्टली इस बार आपके पेपर में पूछा गया था, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप ध्यान में रख सकते हैं। Go back to Vedas our glory ancient education, ठीक है उत्तम। और होलिस्टिक केयर होती क्या है, यहाँ पर आप देखिए फिजिकल के बारे में मैंने बताया कि how to management the pain, आप कैसे करते हैं उसको, सिम्टम्स आपके क्या हैं, आपका फूड न्यूट्रिशन कैसा है। अगर आपका फूड और आपका अगर वर्क कल्चर ही अच्छा नहीं होगा तो फिजिकल ग्रोथ होने की संभावनाएं बेहतर हों ऐसा संभव नहीं है। एंड स्पिरिचुअलिटी में अपॉर्चुनिटी दी जाती है यहाँ पर कि आपके अंदर कम से कम दूसरों को माफ करने की, झगड़े से वापस से वापस उबरने की, इंकरेजमेंट करने की, शांत रहने की और पीसफुल फ्रेम माइंड होने का कम से कम इतनी आपके अंदर पावरफुल फुल तरीका होना चाहिए स्पिरिचुअलिटी से जुड़ने के बाद। साइकोलॉजिकल अगर मैं फ्रेमवर्क की बात करती हूँ तो काउंसिल टू प्रोवाइड करता है आपके फीलिंग एंड सेफ्टी को और हेल्प करता है रीडिस्कवर और सेंसेस को यहाँ पर। एंड सोशल को acceptance as a part of a group, encouraging sense of belonging, ये यहाँ पर आपको अटैच करता है आपकी सोसाइटी के साथ, ठीक है। आपके सेंसेस, आपका नाक, आँख, कान कैसे सेंसेस को फॉलो करता है, जिसके बारे में पियाजे की अपनी एक अलग से थ्योरी भी है। डिग्निटी कैसी है आपकी और किस तरीके से आपको ट्रीट किया जाता है being a fellow being human being in the society, ये भी काफी हद तक मैटर करता है। अगर किसी चाइल्ड के अंदर, किसी ह्यूमन बीइंग के अंदर फिजिकल, स्पिरिचुअल, साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल से हमारा मतलब मनोवैज्ञानिक शक्तियों के बारे में, यानी आपका मानसिक जो संतुलन है वो किस तरीके का है, और सोसाइटी के बारे में, समाज के बारे में हम बात करते हैं, तो चारों एलिमेंट्स का होना आपके अंदर मस्ट है, तभी आप पूरी तरीके से खुद को डेवलप फील कर पाएंगे। हाँ ठीक है सयंक, होलिस्टिक का मतलब होता है ओवरऑल।
जी जी ठीक है Sugandha, thank you so much for the extra information. To provide support that looks at the whole person, not just their mental health needs, and the support should also consider their physical, emotional, social and spiritual well-being. Thank you so much Indu. Mister Alam, very good morning. ठीक है, आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस की। I hope कि होलिस्टिक वैल्यू का सवाल मैंने काफी अच्छे से एक्सप्लेनेशन दी है आपको, फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहां से पूछ सकते हैं। एक सौ बत्तीस क्वेश्चन की बात कर रही हूँ और सवाल आपका डायरेक्टली पूछा है हायर एजुकेशन से, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन से। तो कब बनी है आपकी? नाइनटीन फिफ्टी थ्री में सबसे पहले कब आई है? कंसिडरेशंस में आई है। इंप्लीमेंट कब हुई है? नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में हुई है। डी पी सिंह इसके चेयरपर्सन है। ये सवाल डायरेक्टली आपसे पूछा गया था। तो आपको बताना है कि इसमें से ugc जो है आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसका मैंडेट वर्क कौन सा है, यानी कि कौन सा आदेश के तहत आता है। आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दे दिए गए हैं जो आपको बताने हैं, पांच ऑप्शन है सॉरी। प्रमोशन एंड कोऑर्डिनेशन बनाना है, यानी कि प्रमोट करना है यूनिवर्सिटीज को और कोऑर्डिनेशन को बनाकर चलना है। दूसरा ये कह रहा है कि मॉनिटर करना है कि कैसे टीचर्स है, एग्जामिनेशन अच्छा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अनुसंधान रिसर्च में आप कितना बेहतर कर पा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑर्गेनाइज करना है क्या, डेवलपमेंट प्रोग्रामिंग को कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में। डी कह रहा है कि फ्रेमिंग करना है रेगुलेशन को, मिनिमम स्टैंडर्डाइजेशन को, और डिस्टर्ब अगर आपका रेगुलेटिंग ग्रांट कमीशन होता है तो उसको और बेहतर बनाने की जिम्मेवारी किसकी है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की है। Well done Uttam, Sugandha, Mohini, Anu and ठीक है। मैक्सिमम का जवाब ए है कि ए बी सी डी होना चाहिए। ई को काफी लोग कम लोग प्रेफरेंस दे रहे हैं, तो मैं बता दूं आपको तो ऑप्शन नंबर सी है उसको छोड़कर, अगर मैं ऑप्शन नंबर सी को छोड़ देती हूँ, आप देख पाएंगे स्क्रीन के ऊपर कि ugc का काम यहाँ पर प्रोफेशनल तरीके से कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में टीचर्स को जो है अपॉइंट करना नहीं है, बाकी रेस्ट ऑफ the काम सारी यूनिवर्सिटी करती है। ये आपको ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। ओके, तो ए बी डी और ई ये चारों के चारों सही हैं, सी को आप छोड़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा आपके लिए। और आप देख पाएंगे मैंने पहले भी बताया सिक्सटी सेवन ईयर्स अगो बनाया गया नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, और इम्प्लीमेंट कब हुआ है ये नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में अमेंडमेंट में आया है अट्ठाईस दिसंबर को, डेट भी ध्यान में रखिए। डी पी सिंह इसके चेयरपर्सन है। काम क्या है हायर एजुकेशन में, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को इसमें पूरी तरीके से एक बेहतर बॉडी के रूप में देखा जाता है, जिसका काम क्या है पूरी तरीके से ऑर्गेनाइज करना। और कहाँ इसका हेडक्वार्टर है, न्यू दिल्ली में है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ठीक है, आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर वन थर्टी थ्री है आपके स्क्रीन के ऊपर, और आपको मैच करना है लिस्ट वन के साथ लिस्ट टू को। तो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स कौन से हैं, प्रोविजंस आपसे पूछे गए हैं। क्योटो प्रोटोकॉल के साथ Paris agreement, Rio summit, international solar alliances. अगर आपको थोड़ा सा और अगर डेप्थ एनालिसिस अगर आप कर पाते होंगे तो इस बार हर शिफ्ट से ये चारों के चारों सवाल आपसे पूछे गए हैं। नंबर वन, क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, कैसे स्टार्ट होता है।
पेरिस एग्रीमेंट को छोड़कर अगर मैं बात करूं तो रियो समिट, यानी कि जो आपका अर्थ समिट के नाम से भी जाना जाता है, ये भी सवाल इस बार आपसे पूछा गया था। एंड इंटरनेशनल सोलर अलायंसेस तो one of the favourite question था ही nta का, तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं। आने वाले टाइम में ये सवाल फिर से आपको देखने को मिलेंगे। Okay, question number one thirty three की मैं बात कर रही हूँ। आप देख पाएंगे सवाल स्क्रीन के ऊपर। कन्वेंशन है बायोडाइवर्सिटी का, अफोर्ड कर पाते हैं, रिलायबल है, क्लीन एनर्जी है। यहाँ पर अगर आप यहाँ पर पूरी तरीके से कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी को अगर आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे तो आप सही जवाब यहाँ पर बता पाएंगे। अगर एलिमिनेशन मेथड से भी देखेंगे तो भी सवाल को सही कर पाएंगे। और इसका राइट आंसर है आपका नंबर दो, यानी एक का यहाँ पर फोर है, बी का थ्री है, सी का वन है एंड डी का यहाँ पे टू है। तो आप ध्यान में रख सकते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल यहाँ से किससे जुड़ा हुआ है? आपके मैकेनिज्म से जुड़ा हुआ है, जो रिडक्शन ऑफ लिमिटेशंस कमिटमेंट के बारे में बात करता है यहाँ पर, जो आपको ध्यान में रखना है। इमिशन जो प्रोड्यूस होता है उसको रिड्यूस करना है, रिमूव करना है यहाँ पर। और अंडर पेरिस एग्रीमेंट जो आपका हुआ है, कंट्री डिसाइड करती है कि हमें जो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन है ट्वेंटी थर्टी तक बढ़ावा करना है, ताकि मैक्सिमम कंट्रीज यहाँ पर पास पार्टिसिपेट कर पाए। Kyoto protocol and Paris agreement दोनों में डिफ्रेंसिएशंस को आप जान पाएंगे। हाँ जी, बिल्कुल सही कहा आपने। मोहिनी वर्णन, सुगंधा वेरी गुड, उत्तम, ठीक है। नेहा डी नहीं था, B is the right answer. Francis D नहीं था, बी है यहाँ पर, तो आप ध्यान में रख सकते हैं। क्योटो में और पेरिस में फर्क क्या है देख लीजिए। नाइनटीन नाइंटी सेवन में स्टार्ट होता है, ये दो हज़ार सोलह में आया है, पाँच साल के लिए है। और यहाँ पर ग्रीन हाउसेस गैसेस के इमिशंस के लिए हम बात करते हैं, पर इन्होंने यहाँ पर कहा है कि हम लीगल तरीके से यहाँ पर रिड्यूस करने करने की कोशिश करेंगे इमिशन को। वो सी ओ टू का हो सकता है या फिर अगर आपका ग्रीन हाउसेस गैसेस का इम्पैक्ट हो वो भी हो सकता है, तो ये भी आप ध्यान में रख पाएंगे। हाँ ठीक है निष्ठा। एंड ओरिजिनल कमिटमेंट की अगर मैं बात करती हूँ तो फाइव परसेंट है यहाँ पर नाइनटीन नाइंटी तक लेवल्स तक का। एंड यहाँ पर डेवलपमेंट की अगर मैं बात करती हूँ नेशंस रिडक्शन इमिशंस की, और यहाँ पर ये सब नेशन से पूछता है कि कितना आपने यहाँ पर कोशिश किया है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको पता होना चाहिए कि जापान ने ट्वेंटी फिफ्टी तक कहा है कि हम सी ओ टू को पूरी तरीके से कंट्रोल कर लेंगे, इमिशन को टारगेट सेट करना है यहाँ पर, और यहाँ पर डिक्लेयर करना है कि पाँच साल बाद आप कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं। यानी कि क्योटो प्रोटोकॉल एक यहाँ पर सोल्यूशन की बात करता है, बिल्कुल वैसे ही पेरिस एग्रीमेंट उस सोल्यूशन के ऊपर चेक करने की बात करता है। ठीक है, अर्थ समिट के बारे में अगर मैं बात करती हूँ तो अर्थ समिट ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे इस बार इस शिफ्ट में पूछा गया था।
और इम्पोर्टेंट है आपके लिए। एजेंडा इक्कीस के नाम से भी इसको जानते हैं, रियो समिट के नाम से भी जानते हैं और अर्थ समिट के नाम से भी जानते हैं। तो दो तीन इसके नाम है। नाइनटीन नाइंटी टू में ये आया है। अगर सवाल आपको अर्थ से, रियो से, एजेंडा इक्कीस से आता है तो आप क्वेश्चन को सेम वे में ही अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। ब्राजील में इसको सबसे पहले इन्वायरमेंट डेवलपमेंट के लिए काम करने के लिए बताया गया है और यहाँ पर एजेंडा इक्कीस सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए काम करता है और अग्री करता है वर्ल्ड की सारी गवर्नमेंट्स की वो पार्टिसिपेट करें किसके लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। आपको पता है कि हम एस डी जी के बारे में बात करते हैं, ठीक है, जिसके हमारे सेवनटीन गोल्स है, वन सिक्सटी नाइन टारगेट्स हैं और कब तक कंप्लीट करना है, ट्वेंटी थर्टी तक कंप्लीट करना है। इन्वायरमेंट को बचाना और अवेयर करना ये किसका अच्छा खासा गोल है। और कन्वेंशन जो है रियो द जेनेरिया का या फिर अर्थ समिट का, इसका सबसे मेन बेनिफिट यहाँ पर ये है कि कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी के लिए काम करता है, क्लाइमेट चेंज के लिए काम करता है, कॉम्बैट यहाँ पर काम करता है किसके लिए, डिसर्टिफिकेशन के लिए, यानी कि जो समस्याएं इन्वायरमेंट में आ रही है उसको कम करने के ऊपर अवेयरनेस के लिए काम करता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, स्लाइड काफी इंपॉर्टेंट है, आने वाले पेपर में क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं आपको। और मैं बात कर रही थी इंटरनेशनल सोलर अलायंसेस की, तो मैं बता दूं आपको कि रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में हाइड्रो आपका सबसे ऊपर है, उसके बाद आता है सोलर अलायंसेस जो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जियोथर्मल, उसके बाद आता है आपका बायोमास, ठीक है, जो आपका गोबर गैस से बनता है। तो ये तो इसकी सीक्वेंस है एनर्जी को यूज करने की। अगर मैं इंटरनेशनल सोलर अलायंसेस की अगर मैं बात करती हूँ तो रेवा जो आपका है सोलर अलायंस, एशिया का सबसे बड़ा ऐसा पावर प्लांट है जहां पर सोलर अलायंसेस को लगाया गया है। उसके अलावा तमिलनाडु में हाइड्रो के पावर प्लांट्स लगाए गए हैं। और उसके बाद अगर मैं राजस्थान की माउंट आबू की बात करती हूँ तो सोलर अलायंसेस को लगाने के लिए यहाँ पर मैक्सिमम आप देख पाएंगे कि सोलर अलायंसेस के अलावा बहुत सारी चीजें जो हैं यहाँ पर प्लांट्स जो लगाए जा रहे हैं ताकि कि लोगों को बिजली वगैरह लेने में कोई समस्या जो है फेस ना करनी पड़े, ठीक है। हाँ जी, एम डी जी के आठ गोल हैं, ठीक है। उत्तम। निष्ठा कह रही है कि the convention has three main goals, convention of biological diversity, sustain करना है कंपोनेंट्स को, fair and equitable sharing, benefits arising from the genetic resources, ठीक है Nishtha, thank you so much for the extra information. और निष्ठा ने फिर भी बताया है कि यहाँ पर this initiative was a first proposed by Indian P M and Modi. हाँ निष्ठा, मैं उसी के ऊपर आ रही हूँ। ट्वेंटी फिफ्टीन में किया है इन्होंने, sunshine countries sons of the suns के बारे में बात किया है, सूर्यपुत्र जैसी जो चीजें हैं लॉन्च की गई हैं। तो दस यूनिट्स इन्होंने यहाँ पर स्टार्ट की हैं टेन एक्शन प्लान्स के रूप में, तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। Ensuring the cheap improved solar technology easily available हो पाए, यहाँ पर नेशनल एनर्जी को हम मिक्स कर पाए, प्रॉब्लम्स चैलेंजेस को कम कर पाए, रिस्क फ्री फंडिंग जो है यहाँ पर दे पाए।
और सोलर टेक्नोलॉजीज को हम यहाँ पर अप्रूवल करवा पाएँ, कम से कम प्रोजेक्ट्स को डेवलप कर पाएँ ताकि नेशन के लिए हेल्पफुल हो। एसिमिलेशन की यहाँ पर बात करते हैं, यानी कि मिलाकर काम करना है रेवोल्यूशंस के तौर पर। Account local circumstances and factors जो भी है उनको चेक कर पाएंगे, नेटवर्क्स में क्या दिक्कत आ रही है यहाँ पर हेल्प कर पाएंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में, क्योंकि हमारा फंडिंग क्या है यहाँ पर, हमारा एक इकलौता गोल है कि रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज को बढ़ावा देना है, ठीक है। एंड यहाँ पर making the international solar alliances को पूरी तरीके से स्ट्रॉन्ग बनाना है प्रोफेशनली, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे जो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस है आपकी स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। हाँ, goal of the I S C is affordable, reliable and clean energy to set the ground rules of solar energy and International Solar Alliance is the first inter government organization रहा है ये, ठीक है निष्ठा। एक सौ चौंतीस की मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर, और आपसे ये पूछा गया है विजन क्या है आपका गाइड करने का, रिसर्च करने का सोशली रिलेवेंट एरिया में। ये कह रहे हैं कि अगर आपको सामाजिक तौर पर किसी एरिया में, किसी क्षेत्र में अगर आपको रिसर्च करना है या आपको किसी को गाइड करना है तो उसके लिए आप किस तरीके तरीके का प्लेटफॉर्म यूज करेंगे, ठीक है। इम्प्रिंट के बारे में कल मैंने बताया था, काफ़ी टेक्निकल टर्म होती है जहाँ पर टेक्निकल एनहांसमेंट के लिए हम लोग बात करते हैं। स्वयं प्रभा जो एक आपका डी टी एच का चैनल है जहाँ पर मैक्सिमम टाइम पे हर चार घंटे में एक नया लेक्चर यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है स्टूडेंट्स को। और यहाँ पर आप ध्यान में रख पाएंगे A R I I A की मैं बात कर रही हूँ, तो देखते हैं what is the right answer on the screen. Maximum का ए है यहाँ पर, तो ए नहीं है, आप देख पाएंगे। देखिए जाहिर सी बात है कि हम इम्प्रिंट की बात कर रहे हैं, ये एक ऐसा ही स्कीम है, मैंने पहले भी हिंट किया आपको कि साइंस से जुड़ा हुआ है, तो रिसर्च इनोवेशन के लिए लोग बात करते हैं टेक्नोलॉजिकल तरीके से। तो आपकी जितनी भी गवर्नमेंट है वो सपोर्ट करती है। मान लो आपका कोई भी ए बी सी यूनिवर्सिटी है, आई I T Madras लगा लेते हैं, कानपुर आई I T Bombay जो भी है, कानपुर है, रुड़की, रोपड़, तो मान लीजिए अगर वहां पर काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि टेक्निकल मामले में खुद को एनहांस करने की कोशिश कर रहे हैं, खुद को और अपग्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहां पर सरकार का इम्प्रिंट के थ्रू फंडिंग किया जाता है। और इस इम्प्रिंट फंडिंग में कम से कम चालीस से पचास हजार रुपए की स्कॉलरशिप दी जाती है, ताकि जो भी कैंडिडेट उसके लिए रिसर्च कर रहा है, अगर वो भारत के फायदेमंद की बात है, देश के फायदेमंद की बात है, तो उसको एम्पावर करने में, ग्रोथ करने में, एक इंक्लूसिव ग्रोथ में काफी हद तक इम्प्रिंट जो है वो सहायता करता है। ओके, और Atal ranking institution innovation achievement जो है, यहाँ पर जो बेहतर यूनिवर्सिटीज यहाँ पर अचीव कर पाती हैं रैंकिंग को, जैसे कि आपको पता है कि आई I T Madras जो है आपका भी नंबर वन पे लीड कर रहा है, आई I S C Bengaluru research के मामले में नंबर वन पे लीड कर रहा है। तो यहाँ पे अटल रैंकिंग उसको सिर्फ रैंकिंग देने का काम करता है, बट फंडिंग का काम कौन करता है, इम्प्रिंट करता है। And it stands for Impacting research innovation and technology, यानी कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है, इम्पैक्ट को चेक करना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि फंडिंग तो आ रही है पर काम कितना इम्पैक्टफुल तरीके से हो रहा है वो भी जानना बड़ा ज़रूरी है हमारे लिए। और आप ये देख पाएंगे कहाँ कहाँ पे लागू है आपका। मैंने पहले भी बताया I S C को ज्वाइन किया है, I I T को ज्वाइन किया है, एम एच आर डी के थ्रू जितने भी रिसोर्सेज डेवलपमेंट आते हैं उसकी बात हो रही है। ये वही एम एच आर डी जिसका नाम बदलकर अब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया है। और कौन कौन इसके लिए काम करता है, तो हेल्थ केयर टेक्नोलॉजी में I I T Kharagpur है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में फिर I I T Kharagpur है, कानपुर यहाँ पर एडवांस मटेरियल्स में है, ओके, रुड़की है यहाँ पर हैबिटाट के मामले में, मद्रास डिफेंस के मामले में, बॉम्बे हार्डवेयर के मामले में, I S C Bengaluru climates के मामले में, एंड अगेन I I T Bombay यहाँ पर एनर्जी सिक्योरिटी के लिए काम करता है। हाँ, एक रोड मैप जो है क्रिएट करना है निष्ठा, हाँ you are right. ठीक है, आगे बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस है आपके स्क्रीन के ऊपर और सवाल को आप देख पाएंगे। काफी बेहतर क्वेश्चन है, I think easy भी है और मैक्सिमम को इसके बारे में पता भी है। तो मैं कोशिश करूंगी कि आप मुझे इसका सही जवाब दे पाए सीक्वेंस में। तो आपको बताना है कि सबसे पहला कौन सा आया है, दूसरा कौन सा आया है। मैं डेट मेंशन कर रही हूँ आपको, मैं हिंट के तौर पर, ताकि आप सही जवाब दे पाए। ठीक है, तो छियासी वाला राजीव गांधी के अंडर आया है और उन्नीस सौ अड़सठ वाला आपका आया है इंदिरा गांधी के अंडर, जब वो पी एम थे। ठीक है, पहली जो एजुकेशन पॉलिसी है उन्नीस सौ अड़सठ में आई है, दूसरी उन्नीस सौ छियासी में आई है, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। हाँ, धर्मेंद्र प्रधान है, बिल्कुल सही कहा उत्तम आपने। पहले पेट्रोलियम मिनिस्टर रहे, अब हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। उससे पहले प्रकाश जावड़ेकर रहे थे, ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं एम एच आर डी की तरफ से। हाँ ठीक है सुगंधा, वेल अटेम्प्ट। और अगला सवाल आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, कोठारी कमीशन मुदेलियर है, राधाकृष्णन है है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इस बार शिफ्ट में कोठारी कमीशन से डायरेक्ट सवाल पूछा गया था। हमारा क्वेश्चन था कि destiny formed in the classrooms, ये स्टेटमेंट किसका है, तो कोठारी कमीशन का था। मुदेलियर से लास्ट में तीन तारीख को जो पेपर हुआ है, तीन दिसंबर को, वहां से पूछा गया है। राधाकृष्णन में पूछा गया है कि जो हम बात करते हैं बार बार एक बेहतर policy of education after independence, और कोठारी कमीशन में थ्री लैंग्वेज फार्मूलाज के बारे में डिस्कशन किया गया है। ओके सुगंधा, निष्ठा, उत्तम, चेरी, नेहा कुमारी, ठीक है। देखिए सही जवाब इसका क्या है, काफी इजी भी है, आप ये देख पाएंगे। डी एस जो राधाकृष्णन है नाइनटीन फोर्टी टू में राधाकृष्णन ने इसको फॉर्म किया है। हाँ, forty eight, sixty four, sixty six, sixty eight, ठीक है उत्तम, वेल डन।
अड़तालीस में बना है। एक सौ मिनिमम जो अगर हम बोले तो ये कहते हैं कि वर्किंग डेज फिक्स हैं आपके। यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन को बोले या राधा कृष्णन कमीशन बोले, एक ही बात है। कब बनी है? नाइनटीन फोर्टी टू में। कब, किसके अंडर में? राधा कृष्णन के अंडर में बनी है। और अटेंड करना है कंपलसरी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए। मैक्सिमम स्टेट सीट्स जो है यहाँ पर फिक्स होती हैं, इंटरमीडिएट क्लासेस यहाँ पर होती हैं और साथ में एलोकेट करती हैं फाइनेंस टू the universities को, यानी कि पैसा देने का काम करती है यूनिवर्सिटीज को। तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं। आगे बात करेंगे question number one thirty six on the screen, और सवाल है ये आपका रिसर्च वाले पार्ट से। क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि a university department plans to undertake a study wherein attitudes, values, biases of teachers and students are to be probed with an eye on disclosing their uh, patterns of adjustment. ये कह रहे हैं कि एक ऐसा विश्वविद्यालय है जहां पर हम ये अध्ययन करना चाहते हैं, ये प्लानिंग करना चाहते हैं कि शिक्षकों और छात्रों के दृष्टिकोण से, यानी जो टीचर है और जो स्टूडेंट है उनके अकॉर्डिंग या उनके परसेप्शन के अकॉर्डिंग इनको जो हम पूरी तरीके से एक नया जो पैटर्न देने की कोशिश कर रहे हैं उसकी जांच के लिए उनको बुलाया गया है। तो उस जांच को करने के लिए आप किस तरीके के जो है टेस्टिंग का यूज करेंगे। हम्म ठीक है निष्ठा, नवंबर नाइनटीन फोर्टी एट में हुआ था। एम था रिपोर्ट करना इंडियन यूनिवर्सिटी को, एजुकेशन को। ठीक है, वेल डन, ओके ठीक है। तो ये आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक सौ छत्तीस का ए आ रहा है मैक्सिमम का कि एक और तीन होना चाहिए। देखिए सही जवाब क्या है इसका, राइट आंसर है फोर और फाइव, टू और फोर, यानी केस स्टडी मेथड और आपका एथनोग्राफिक मेथड। ये क्लियर है, एक्सप्लेनेशन दूं आपको। Is the concept circle. Case study method का मतलब ये होता है कि आपके ऊपर एक केस है, उसमें दो चार लोग हैं और उसके ऊपर आप काम कर रहे हैं, ठीक है। और एक ऐसा होता है ये क्वांटिटी के ऊपर नहीं क्वालिटी के ऊपर बेस होता है। एथनोग्राफी का मतलब होता है जो पूरी तरीके से आपकी बुकिश नॉलेज होती है, एथिकल नॉलेज होती है, उसके ऊपर हम बात करते हैं, ठीक है। तो ये भी कैसी होती है आपकी, क्वालिटेटिव होती है, ना कि क्वांटिटी के ऊपर बेस होती है, ठीक है। हाँ, केस स्टडी है और साथ में हिस्टोरिकल है। वैसे यहाँ पर है भी, आप एथनोग्राफी है, नेगेटिव नहीं होता, इन डेप्थ स्टडी होता है, जनरेट करता है रिच कल्चर को, सो, सोशल अकाउंट्स को ऑब्जर्व करता है, वैल्यूज बताता है, होलिस्टिक होता है, कॉन्टेक्चुअल है, यहाँ पर कंपेरेटिव है, इन डेप्थ डिस्क्रिप्शन है, ग्रुप्स लाइफ के बारे में बात करता है, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। ठीक है, केस स्टडी के ऊपर क्या क्या बेस होता है, डेटा होता है, डेटा को रिसर्च करते हैं, मेथड्स को चूज करते हैं, क्राइटेरिया को हम फिक्स करते हैं कि इस क्राइटेरिया में हम रिसर्च करेंगे, कंक्लूजन के ऊपर आते हैं, डेटा में नॉलेज आता है, आपका सब्जेक्ट क्या है जिसके ऊपर आप केस स्टडी कर रहे हैं, सब्जेक्ट के बाद एविडेंसेस आते हैं, दोनों मिलाकर हम कंक्लूजन के ऊपर पहुंच पाते हैं। हाँ, ये question I think madam Simran Nagra ने डिस्कस किया था रिसर्च वाला, तो आप ध्यान में रख सकते हैं। इनको उन्होंने इसके बारे में क्वेश्चन सेम नहीं था निष्ठा, उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया था अलग अलग टाइप्स के बारे में। ठीक है, एंड आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर है वन थर्टी सेवन आपकी स्क्रीन के ऊपर जो आप देख पाएंगे। और फॉर्मेट की बात हो रही है, स्टाइल्स की रेफरेंस कर कर रहे हैं हम यहाँ पर इनअप्रोप्रिएट तरीके से, तो क्या हो सकता है? आपको पता है कि फॉर्मेट एंड स्टाइल्स जो है रेफरेंस का किस तरीके का होता है, टेक्निकल लैब्स के कारण अनएथिकल होता है, इनेबिलिटी, लैक ऑफ कमिटमेंट। ये कह रहे हैं कि कोई आप थीसिस बनाते हैं, कुछ लिखते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं, कोई किताब लिखते हैं, थीसिस लिखते हैं, प्रोजेक्ट लिखते हैं, उसमें कोई फॉर्मेट्स जो स्टाइल्स हैं उसको आप कब रेफर करेंगे, ठीक है, संदर्भित करे कब करेंगे, यहाँ पर शैली को अनुचित तरीके से पालन कब करेंगे उसका, ये सवाल आपसे पूछा गया है। तो उसका पालन अब कब करेंगे, टेक्निकल लैप्स जब होगा, या अनएथिकल प्रैक्टिस होगी, या ऐसी कोई इनेबिलिटी होगी जो आपके थीसिस को लिखने के लिए आपको मजबूर करेगी, लैक ऑफ कमिटमेंट्स होगा। हाँ ठीक है Sugandha, well attempt. Okay, winner Telegram channel है मेरा Sonia Singh U G C net underscore Unacademy, यहाँ से आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए टेक्निकल लैब्स के दौरान और पार्ट ऑफ रिसर्च के दौरान आप फॉर्मेट एंड स्टाइल्स को चेंज कर सकते हैं और उसके ऊपर बात कर सकते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ थीसिस, ये सवाल इस बार डायरेक्टली आपसे पूछा गया था। विदाउट आर्गुमेंट्स नहीं हो, टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल की हम बात करते हैं, बेटरमेंट होना चाहिए, सारी बातें इसमें आती है जो आप ध्यान में रख सकते हैं। पी डी एफ से मिलेगी तो डिटेल में पढ़ सकते हैं, वैसे मैंने बता भी दिया आपको एक बार, ठीक है। ओके हाँ ठीक है Uttam, Sugandha well done, Neha very good, Nishtha A is the right answer, Anu well done, well attempt. और आगे बात कर देंगे वन थर्टी एट क्वेश्चन की आपके स्क्रीन के ऊपर है। की बिहेवियर पूछा है भाई आपसे यहाँ पर टीचर्स का इफेक्टिव तरीके से, ये कह रहे हैं कि किसी भी क्लासरूम को और बेटर तरीके से इफेक्टिव बनाने के लिए आप इसमें से क्या चूज करेंगे। आप आप टीचर हो क्लास में, आप बच्चे को पढ़ा रहे हो तो बच्चे बोर हो रहे हैं, आप यहाँ पर क्या करोगे उसको और इफेक्टिव बनाने के लिए? टीचर्स के साथ कमेंट्स करोगे, बात करोगे अपकमिंग टीचिंग प्रोसेसेस के लिए, या यहाँ पर क्वेश्चंस को ध्यान में रख के बात करोगे, कंटेंट क्या है आपका, इंगेजमेंट्स को बढ़ावा दोगे ताकि बच्चों से बातचीत करें, फीडबैक मांगे, आपको क्या समझ में आ रहा है क्या समझ में नहीं आ रहा है, या आइडियाज को कंट्रीब्यूट करेंगे कि आपका अपना क्या विचार है उसमें योगदान दें। ध्यान रहे हम टीचर इफेक्टिवनेस की बात करें, जहां पर लर्नर सेंटर में होता है, टीचर यहाँ पर सेकेंडरी पोजीशन में होता है, which is very important to know.
ओके, सी आ रहा है। जाहिर सी बात है इंगेजमेंट ऑफ स्टूडेंट्स ही होगा। तो कैसे होगा? आप यहाँ पर बच्चों को इंगेज करेंगे आपके प्लेवे मेथड से, ग्रुप डिस्कशन में, प्रोजेक्ट से, डेमोन्स्ट्रेशन में, बातचीत करके, क्वेश्चन के थ्रू, ठीक है। तो how to pretend and how to intervene, behaviour classroom management कैसे करेंगे, कैसे आपको बिहेव करना है, कैसे आपको प्रिवेंट करना है। पॉजिटिव इंटररिलेशनशिप डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो सकता है, सेफ हो, पीयर कोचिंग होनी चाहिए, इफेक्टिव टीचिंग हो, स्पेशल असिस्टेंस हो, बिहेवियर फंक्शन बेहतर हो, बिहेवियर डेटा अच्छा हो। कल क्लास में जब हमने अडल्ट एजुकेशन के बारे में बात किया था, आ, कल जो छः घंटे वाली मैराथन सेशन थी, उसमें भी आपने देखा होगा कि इसके बारे में बात की गई थी। ये आप देख सकते हैं जब आपको पी डी एफ मिलेगी, क्लासरूम मैनेजमेंट के साथ और बिहेवियर मैनेजमेंट में क्या डिफरेंस होता है। ये इंपॉर्टेंट है सवाल, इस बार पेपर में आ सकता है क्योंकि बिहेवियर से सवाल इस बार पूछा जा चुका है आपका। हाँ जी, ठीक है, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस के ऊपर। और सवाल आपसे ये पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि लर्निंग एनवायरनमेंट में यहाँ पर इंस्टीट्यूशन को पहचानना है कि कैसे वो काम करते हैं इफेक्टिव तरीके से, या किसी संस्थान में सकारात्मक शिक्षण परिवेश संबंधी शिक्षक शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारकों की पहचान करना है, तो कैसे करेंगे आप पहचान? पहचानने का तरीका आपका क्या होगा? क्लियर प्रेजेंटेशन हो टीचर की, नंबर वन। यहाँ पर स्कोप और ओपन डिस्कशन होना चाहिए। नंबर तीन, आंसर स्टूडेंट्स दे यहाँ पर जब सवाल आप पूछें। नंबर चार, ये कह रहे हैं कि रीइंफोर्समेंट पॉजिटिव और नेगेटिव हो के अगर आपको सवाल का जवाब नहीं आता है तो आप उसको मोटिवेट कीजिए, ठीक है, और अवेलेबल करवाएं आप टीचर्स को गाइडेंस को, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओके, जूम कर दें, नहीं दिखाई दे रहा है Vinay Pandey. Okay, just minute, I think थोड़ा सा रेजोल्यूशन आप बढ़ा पाएंगे, बाकी को भी नहीं दिखाई दे रहा है। अगर मैं ज़्यादा जूम करूंगी तो शायद आप सवाल को I think ये क्लियर होगा, ठीक है। ओके, मैक्सिमम का आ रहा है वन थर्टी नाइन, ठीक है। विभा, I think clear है, आप जूम कर दिया है मैंने, आप देख पाएंगे स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। देखते हैं सही जवाब क्या है इसका। इसका सही जवाब है फोर, टू और फोर। तो टू एंड फोर क्या कह रहा है? टू और फोर यहाँ पर कह रहे हैं ओपन डिस्कशन होनी चाहिए और साथ में आपको रीइंफोर्समेंट करना चाहिए, जैसे हम अभी ओपन डिस्कशन कर रहे हैं। मैंने आपसे बोला बोला कि विभा ठीक है, जूम है, दिखाई दे रहा है, आपने बोला हाँ दिखाई दे रहा है, सबको दिखाई दे रहा है। This is the open discussion, you are free to ask the question, ठीक है। तो कंटिन्यूस फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप बताएं कि मैम समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बच्चे को मोटिवेट करेंगे। अब जरूरी नहीं है ना कि सबको मेडल ही देना है यहाँ पर, अगर आप पार्टिसिपेशन करेंगे तो आपकी भले की बात होगी।
एक्सेस करना है यहाँ पर टूल्स को। सोशल इमोशनल एंगेजमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कैसे आएगा बच्चों के अंदर, ग्रुप डिस्कशन, पीयर डिस्कशंस के साथ। सेल्फ डायरेक्शन करें उनको, दिशा सही बताइए कि आपको किस दिशा में चलकर अपने बिहेवियर को, मेंटल हेल्थ को, फिजिकल हेल्थ को इम्प्रूव करना है। वो कौन करेगा, टीचर करेगा। ठीक है, इफेक्टिव टीचिंग के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, एनकरेज करना डिस्कशंस के लिए, ओके, शेयर करना नॉलेज को, आइडेंटिफाई करना रीजंस को कि क्वेश्चन क्यों नहीं समझ में आ रहे हैं आपको, इनवाइट करना है क्रिटिसिज्म को ताकि आपके आइडियाज और निकल कर बाहर आए। जैसे अभी हम यहाँ पर रिजर्वेशन के ऊपर डिस्कशन करेंगे तो आपके आइडियाज निकल कर बाहर आएंगे। कंसर्न क्या है आपका क्वालिटी को लेकर, यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स की हम बात करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन यानी आप कैसे खुद को प्रेजेंट कर सकते हैं प्रैक्टिकल तरीके से ताकि आप सामने वाले को समझा पाए। अगर मैं कोई पिक्चर रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रही हूँ, सिंपली सवाल पढ़ाए जा रही हूँ पढ़ाए जा रही हूँ, तो हो सकता है कि आपको समझ में नहीं आया और आप बोर हो जाए टाइम के बाद। ठीक है, now let's move ahead on question number one forty. सवाल है आपका आई सी टी से, काफी सिंपल क्वेश्चन है। आ, सवाल ये कह रहा है कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है कंसिडर करता है सबसेट को I T से। ये कह रहा है कि क्या जो आपका आई सी टी है, ठीक है, उसी में आपका I T है, ये पूछ रहा है। या कह रहा है कि जो I T है क्या उसी के अंदर आपका पूरा कंप्लीटली आई सी टी है, ये सवाल आपसे पूछा गया है। फिर कह रहा है कि the right to use piece of software is termed as copyright. फिर ये कह रहा है कि कोई भी सॉफ्टवेयर अगर आप अपने पी सी में, सिस्टम में यूज करते हैं तो क्या वो कंप्लीटली कॉपीराइट है। कॉपीराइट से हमारा मतलब होता है एकाधिकार करना किसी चीज का कि आप उसको यूज नहीं कर सकते, उसके लिए आपको उस कंपनी की, उस फाउंडर मेंबर का परमिशन लेना पड़ता है। कॉपीराइट इश्यूज का कुछ कुछ इश्यूज होते हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। इतना डेप्थ में जाने की नीड नहीं है, इतना ही आप जानिए काफी रहेगा आपके लिए। तो इसका सही जवाब है दोनों के दोनों गलत हैं, क्योंकि क्या है, पहले हमारा I T था, फिर ये कंसिडर किस में हुआ, आई सी टी में हुआ, ना कि आई सी टी से I T में कंसिडर हुआ है। और कोई भी सॉफ्टवेयर है, जरूरी नहीं कि सब सब कॉपीराइट में, कुछ सॉफ्टवेयर आपके कॉपीराइट में हो सकते पर सब नहीं हो सकते, और वो तभी होंगे अगर आप उसका पूरी तरीके से जो है ऑथेंटिकेशन दिखाएंगे। ठीक है, तो आप ये देख पाएंगे कॉपीराइट बट लाइसेंस यहाँ पर होना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। स्टोर करना है, स्टडी करना है, रिट्रीव करना है, ट्रांसमिट करना, मैनिपुलेट डेटा करना, इंफॉर्मेशन की हम बात करते हैं, ये सब किस में आता है, आपके I T में आता है। I T companies भी होती हैं, बट आई सी टी क्या है, यहाँ पे हमने कम्युनिकेशन को, संचार को माध्यम बना लिया है ताकि हम ब्रॉड तरीके से लोगों को जोड़ पाए आपस में। ठीक है, गुड मॉर्निंग प्रीति प्रजापति, काफी लेट क्लास में आई हैं आप। आई सी टी क्या है आपका, ई लर्निंग है, वर्चुअल ई मीटिंग्स है। आपने देखा इस बार कितनी सारी वर्चुअल मीटिंग्स हुई हैं, आपका जियो समिट हुआ है, जी ट्वेंटी हुआ है, कॉप सिक्सटीन हुआ है, ठीक है, ब्रिक्स इस बार आपका वर्चुअल हुआ है। गुड गवर्नेंस, जहां पर गवर्नमेंट अच्छे से काम करती है। टेक्निकल एनहांसमेंट यानी कि आप डिजिटलाइजेशन के तरीके से आगे बढ़ते हैं।
स्ट्रेंथनिंग ह्यूमन राइट्स, आपके अपने अधिकार क्या हैं, ड्यूटीज क्या हैं, उसको चेक करना। जैसे कि आपको पता है कि छह से लेकर चौदह साल तक के बच्चों के लिए एजुकेशन फ्री है आर टी के अंडर, तो ये क्या है, ये आपका राइट है और आपको देना क्या है, गवर्नमेंट की ड्यूटी है, ठीक है। तो डिफरेंस समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। विनय वर्मा, इसके लिए आपको प्लस का बैच ज्वाइन करना पड़ेगा, स्पेशल क्लास में आइए आज एक बजे, आप आ, समझ पाएंगे, ठीक है। और एग्रीकल्चर एंड मेडिसिन, जो मेडिकल डेवलपमेंट्स हैं वो सप्लाई कर पाएंगे चेन को। इंस्टेंट कम्युनिकेशन एंड फीडबैक्स की हम बात करते हैं। And human life becoming easy, अगर आपके पास ये सब कुछ है तो आपकी लाइफ काफी हद तक ईजी और बेहतर हो सकती है, ठीक है। I hope ये क्लियर होगा। प्रीति कोई बात नहीं, क्लास में आना इंपॉर्टेंट है, there is no need to say sorry. हाँ सुगंधा, बस आ, हम थर्टी फर्स्ट तक करंट अफेयर कराएंगे, उसके बाद एक तारीख से फिर से जो डिटेल में चीज़ें हैं आगे बढ़ेंगी। बाकी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस आपकी होती हैं, है ना, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर डिटेल में मैं पढ़ा रही हूँ चीज़ें, तो उसको भी आप ज्वाइन कीजिए, ठीक है। बिल्कुल पढ़ाएंगे और आपके डिमांड पे ही काम करेंगे, पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक बार ये बताएं तो सही कि आपको पढ़ना क्या है। अगर आप एक बार बताएंगे तभी मैं भी उसके हिसाब से आगे बढ़ पाऊंगी, पर अगर आपका फीडबैक ही नहीं आएगा तो ये काफ़ी मुश्किल हो पाएगा मेरे लिए जानना कि what you really want, कि आप लोग क्या चाहते हैं। तो क्लास के बाद आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आने वाले दिनों में कौन सा लेक्चर आप देखना चाहेंगे और आपका क्या ओपिनियन है लेक्चर्स को लेके, ठीक है। और एक सौ चौवालीस क्वेश्चन का आंसर ये मैं बताऊंगी आपको कल, ये आपका होमवर्क है। थोड़ा सा आपका थोड़ा सा जो ब्रेनस्टॉर्मिंग भी होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, मुझे बताइए क्लास के बाद कमेंट करके, लाइव चैट में नहीं, वो चला जाता है एक टाइम के बाद। जैसे ही क्लास के बाद वीडियो खत्म होगी तो आप यहाँ पर मेरे से जान पाएंगे, पूछ पाएंगे कि भाई आप क्या चाहते हैं, आप क्या पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है यहाँ पर कि एक तीसरा जो पक्ष है प्रौद्योगिकी का संगठन उपयोगकर्ताओं को सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन प्रदान करता है। लोकल एरिया नेटवर्क के लिए लेन का लेन का फुल फॉर्म इस बार आपसे पूछा था, डब्ल्यू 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 आया था इस बार, एच टी एम एल पूछा था, एन पी टी एल पूछा था आप लोगों से, ठीक है। तो ये सारे ऐसे ऐसी फॉर्म्स हैं जो जो आपके लिए काफी कॉमन हो सकते हैं बट रिपीटेड हैं, ठीक है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ओके, तो what is the right answer of the same question, ये मैं बताऊंगी आपको कल। तो मुझे कल ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, again ten thirty in the morning, ताकि हम डिटेल में जो है डिस्कस कर पाए चीज़ों को।
ठीक है। और ये है आपका टेलीग्राम चैनल, विनय पूछ रहे थे मुझसे, ये है Sonia Singh U G C net underscore Unacademy, यहाँ से आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। और आपका प्लस का बैच मेरा चल रहा है कंप्लीट इंफॉर्मेशन स्ट्रक्चर प्लानिंग के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं एस आर एस टेन के साथ, इस कोड के साथ, जहां पर टेन परसेंट का डिस्काउंट मैं इंश्योर कर रही हूँ। साथ में ये भी इंश्योर कर रही हूँ कि पढ़ाया हुआ कंटेंट आपको वीडियो से बाहर नहीं मिलेगा। And thank you so much for joining me. Don't forget to put it your, हाँ जी जी सुगंधा, अच्छा इलेवन थर्टी भी मेरी क्लास है history की स्पेशल ऐप के ऊपर, और टेलीग्राम से लिंक फॉलो कर लीजिए, कमेंट बॉक्स से मुझे फॉलो कर लीजिए, तो वहाँ से भी मैं आपको रोज नोटिफिकेशंस मिल जाया करेंगे, ठीक है। Don't forget to like the session everyone. Thank you so much for your joining and your cooperation. Comment box के अंदर मेरा प्रोफाइल है प्लस का भी और फ्री क्लासेस का भी, उसको फॉलो कर लीजिए ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशंस डेली बेसिस पे मिल जाए।